बत्तीस सदस्यीय कानपुर जिला पंचायत सीट में सीधा मुकाबला बीजेपी और समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के बीच था। नामांकन के बाद से लोगों की उम्मीद थी कि मुकाबला तगड़ा होगा। शनिवार को मतदान के बाद जब मतों की गिनती शुरू हुई तो बीजेपी उम्मीदवार स्वप्निल वरुण ने शुरुआत से बढ़त बना ली। उन्हें 32 में से 25 मत मिले। वहीं सपा के उम्मीदवार को महज पाँच वोटों के साथ ही दो मत अवैध घोषित किए गए। पूर्व कैबिनेट मंत्री स्वर्गीय कमला रानी वरुण की बेटी स्वप्निल वरुण को बीजेपी ने टिकट देकर चुनाव के मैदान में उतारा था। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी के रणनीतिकारों की नजर इस सीट पर थी। खुद बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह कानपुर का दौरा कर स्वप्निल वरुण के पक्ष में माहौल बनाकर गए थे। जानकारों का कहना है कि बीजेपी की इस जीत से दो जिलों की कुल चौदह विधानसभाओं पर सीधा प्रभाव पड़ेगा। कानपुर देहात में मुकाबला सपा के राम सिंह यादव और बीजेपी समर्थित निर्दलीय नीरज रानी के बीच था। वहीं सपा के राम सिंह यादव की बात करें तो वो निवर्तमान जिला पंचायत अध्यक्ष थे। वहीं निर्दलीय उम्मीदवार नीरज रानी की बात करें तो वो बीजेपी सांसद देवेंद्र सिंह भोले के भाई की पत्नी हैं। उन्होंने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर नामांकन भरा था। नीरज रानी को बीजेपी के कई नेताओं का समर्थन मिला हुआ था।
बहुत गर्व महसूस हो रहा है और बहुत हर्ष हो रहा है कि मेरे साथ मेरी पूरी पार्टी और मेरे भाई, मेरे मामा, ये परिवार है मेरा, है ना? इन्होंने मुझे चुनाव लड़ा है, मैंने अकेले कुछ नहीं किया। नहीं, मोदी मोदी जी तो हमेशा ही कहते हैं ना, सबका साथ सबका विकास। जो हमारे बेसिक नीड्स हैं, सबसे पहले उनको ठीक करना।
न्यूज़ प्लस के लिए कानपुर से अविरल गुप्ता की रिपोर्ट। ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24 into seven channel को सब्सक्राइब करें। अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएँ।